हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स बताइए आप सब कैसे हो? मैं तो यही उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे, खूब इंजॉय कर रहे होंगे। और अब शाम के पौने चार बज चुके हैं। आज का ब्लॉग स्टार्ट करने जा रही हूँ। आज की वीडियो मैंने सुबह से शुरू नहीं की थी, अभी शुरू की है। और कल मैंने बहुत सारे कपड़े धोए थे, तो उनमें से जितने तय लगाने वाले थे उन सब की मैंने तय लगा दी है। और ये देखिए अभी थोड़े से कपड़े मैंने प्रेस किए हैं और बाकी के कुर्सी पर ऐसे ही रखे हुए हैं। प्रेस कर रही थी तो बीच में भाभी का फ़ोन आ गया कि तेरा भतीजा घर पहुंचने वाला है, उसके पास लोकेशन भेज दे, वो जल्दी से घर पहुंच जाएगा। क्योंकि 25 और 26 नवंबर को मेरी भतीजी और मेरे भतीजे की शादी है, तो वो कार्ड देने के लिए आ रहा है और फिर कार्ड दे के उसे वापस भी आज ही जाना है। तो मैंने प्रेस का काम बीच में ही छोड़ दिया है कि भतीजा आने वाला है। और बुआ का तो मन होता है जब उसे पता चलता है कि भतीजा आने वाला है तो अंदर से इतनी खुशी होती है कि सब काम बीच में ही छोड़ देती है। मैं तो छोड़ देती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। और जो उनसे वाला मेरा भतीजा आएगा उससे आप सबको मिलवाऊंगी, क्योंकि जो मेरा भाई है उसके दो बेटे हैं, मैं दोनों से मिलवा चुकी हूँ। जो मेरे ताऊ का लड़का है उसका बेटा आ रहा है आज, उससे भी आप सबको मिलाऊंगी। तो फ्रेंड्स कल अहोई अष्टमी थी, मैंने अहोई अष्टमी का व्रत रखा था और जो कथा मेरी सासू माँ ने कही थी वो मैंने आप सबके साथ लाइव शेयर की थी और बाकी की वीडियो शेयर की थी। तो कुछ कमेंट्स आए हुए हैं कि अहोई अष्टमी के दिन सब्जी नहीं काटते हैं, फल नहीं काटते हैं। तो आप अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक हो, आपका कहना बिल्कुल गलत नहीं है। लेकिन मैंने साथ-साथ आप सबको ये भी बताया है कि सब जगह सभी के नियम एक जैसे नहीं होते हैं, हर घर के रीति रिवाज अलग होते हैं। मेरे मायके और मेरे ससुराल के नियम बिल्कुल एक जैसे हैं, कुछ बदलाव नहीं है। तो मेरी ससुराल में भी सब्जी भी काटते हैं, फल भी काटते हैं, सब काम करते हैं। तो ऐसे ही मेरी ससुराल में भी होता है। इन चीज़ों पर पाबंदी नहीं है कि सब्जी नहीं काटनी है, फल नहीं काटने हैं। तो वही मैंने किया है जो इतने सालों से इस घर में होता आ रहा है। तो अलग से मैं कोई नियम नहीं बनाती हूँ। और एक दो कमेंट्स आया हुआ है कि अहोई अष्टमी के दिन कपड़े नहीं धोते हैं। तो फ्रेंड्स हो सकता है कि आपके वहाँ पर ये नियम होगा कि व्रत वाले दिन कपड़े नहीं धोते हैं, लेकिन मेरे यहाँ पर ऐसा नियम कुछ भी नहीं है।
हम सब काम करते हैं, व्रत भी रखते हैं, पूरी श्रद्धा के साथ करते हैं। तो अपने अपने सबके नियम होते हैं और जो अपने घर में नियम हो उन्हीं को फॉलो करना चाहिए। अपनी तरफ से नया कुछ भी उसमें नहीं जोड़ना चाहिए। वही तो सच्ची श्रद्धा होती है, वही तो सच्चा नियम होता है। और जैसे हम एक दूसरे को देख के कि उसने ऐसा किया था इस वजह से हम ऐसा करेंगे, तो ये हमारी श्रद्धा नहीं होती है, दिखावा हो जाता है। इसलिए हमें वही करना चाहिए जो हमारे बड़े बुजुर्ग करते आ रहे हैं, वही हमें नियम फॉलो करने चाहिए, अलग से कुछ भी उसमें ऐड नहीं करना चाहिए। तो मेरे घर में जब से मैं आई हूँ यहाँ पर मैं देखती हूँ कपड़े भी धुलते हैं, सब्जी भी काटी जाती है, सब काम किए जाते हैं, लेकिन व्रत भी किया जाता है और ऐसे ही मेरे मायके में किया जाता है। इस वजह से मैंने व्रत वाले दिन सब्जी भी काटी है, कपड़े भी धोए हैं। और अगर आपके घर में नहीं करते हैं तो फिर आपको नहीं करना चाहिए। और अभी प्रेस तो नहीं करूँगी, अभी मेरा भतीजा आने वाला है तो इसकी दादी जी को अभी दूध गर्म करके दे देती हूँ, क्योंकि लगभग चार बजने वाले हैं, इसको भी बाहर घूमने के लिए जाना है। इस टाइम पे ये दूध पी के और बाहर घूमने के लिए जाती है, तो इनको दूध गर्म करके दे देती हूँ, तब तक मेरा भतीजा भी आ जाएगा तो आप सबको मिलवाऊँगी।
तो फ्रेंड्स ये शाम सवा चार बजे का टाइम है, मेरा भतीजा आया हुआ है, हम सब यहाँ पर बैठे हुए हैं, चाय पी रहे हैं, बात कर रहे हैं। और ये जो सफ़ेद कुर्ता पजामा पहने हुए है ये मेरा भतीजा दीपक है और जो इसके बगल में बैठा हुआ है ये इसका दोस्त है। तो हम सब यहाँ पर बैठे हैं, बात कर रहे हैं, चाय पी रहे हैं। और अभी 10-15 मिनट में इसको यहाँ से जाना भी है, क्योंकि सोनीपत सोनीपत में ही कम से कम आठ से दस जगह जाना है इसको कार्ड बांटने के लिए, और सब जगह के कार्ड आज ही बांट के इसको घर पहुँचना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि घर पे भी बहुत सारे काम हैं, तो इस वजह से इसे जल्दी ही जाना है। और दिवाली भी नज़दीक है, तो ये मेरा दिवाली का सीधा भी लेकर आया है। तो अभी चाय पी लेते हैं, फिर इसको जाना भी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मेरे भतीजे ने तो जाने की तैयारी कर दी है, तो ये तो अब जा रहा है। और अब इसके जाने के बाद थोड़े से बर्तन हैं उनको साफ़ करूँगी। और ये जो मेरा दिवाली का सीधे में सूट लेकर आया है वो मैं आप सबको दिखाऊँगी कि कैसा लेकर आया है। तो चलिए बर्तन साफ़ कर लेती हूँ, फिर आप सबके साथ बैठकर थोड़ी सी देर बात करूँगी।
हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। अब शाम के पाँच बज चुके हैं और मेरा भतीजा तो वापस भी चला गया है, साढ़े चार बजे ही चला गया था, मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट रुका होगा।
क्योंकि उसे अभी काफ़ी जगह जाना है कार्ड बांटने के लिए। फिर मैंने भी ज़्यादा नहीं कहा कि थोड़ी देर और रुक जाओ, क्योंकि मुझे पता है कि दिन बहुत छोटे हो गए हैं, जल्दी से अंधेरा हो जाता है। और अभी तो कम से कम छः से सात जगह जाना है कार्ड बांटने के लिए, तो रात तो यहीं पर हो जाएगी, फिर वापस भी उसको जाना ज़रूरी है। तो इस वजह से मैंने उसको नहीं रोका, वरना मेरा भतीजा आता है तब मेरा तो मन होता है कि काफ़ी घंटे तक मेरा भतीजा मेरे पास रहे, बैठकर बात करे, तब कहीं मैं उसको जाने की इजाज़त देती हूँ। लेकिन जल्दी चला गया है, उसको काम था। और ये देखिए, ये है मेरे भतीजे और भतीजी की शादी का कार्ड। तो शादी का कार्ड आ गया है, लेकिन मैं जाऊंगी नेक्स्ट वीक, अभी नहीं जाऊंगी। और अभी दिवाली आने वाली है तो मेरा दिवाली का सीधा भी आ गया है। हमारे में तो दिवाली का सीधा ही बोलते हैं, जो मायके से बेटी के लिए आता है। आप सब में इसको क्या बोलते हैं, आप मुझे ज़रूर बताइए। और मेरा जो सूट आया है वो मैं आप सबको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए, ये मेरा सुंदर सा सूट आया है दिवाली का। मुझे तो इसका कलर, इसका प्रिंट, इसका कपड़ा सब कुछ बहुत पसंद आया है, बिल्कुल एकदम सॉफ्ट है। और ये जो इसकी मैचिंग है ना, वो तो बहुत ही अच्छी लगी है, क्योंकि ना ज़्यादा डार्क और ना ही ज़्यादा लाइट, बिल्कुल मेरे मन का कलर है जो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो पूरा खोल के दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये तो इसकी सलवार है, एकदम सॉफ्ट कपड़ा है इसका और बिल्कुल प्लेन है। और ये है इसकी सुंदर सी चुन्नी, चुन्नी इसकी बहुत ही प्यारी लगेगी ओढ़ी हुई। और ये इसकी प्रिंटेड कमीज़ है, बहुत ही प्यारी लग रही है। और जो इसका गला है वो एकदम गोल है, और मुझे ज़्यादातर गोल गले के सूट ही पसंद आते हैं और इसका गला गोल है। तो ये मेरा सुंदर सा सूट आया है। आप सबको कैसा लगा आप सब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और इसके साथ में आई है ये वाली पैंट कमीज़, क्योंकि खाली सूट नहीं भेजते हैं, या तो कुर्ता पजामा होता है साथ में या फिर ये पैंट कमीज़ होती है। तो ये मेरा दिवाली का आया है। कुछ मिठाई हैं, फ्रूट्स हैं, वो सब रखे हुए हैं और भतीजा चला गया है। और एक कमेंट्स आया हुआ है, परसों आया था शायद, लेकिन कल मुझे इस टॉपिक पर बात करने का टाइम नहीं मिला था। तो मेरी उस सब्सक्राइबर ने मुझसे ये पूछा है कि मैं कुछ काम करना चाहती हूँ, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं घर बैठे ऐसा कौन सा काम कर सकती हूँ जिससे मेरे परिवार को हेल्प हो सके। तो फ्रेंड्स, वैसे तो आज के ज़माने में हर लेडीज़ ये चाहती है कि मैं कुछ ना कुछ घर बैठ के ऐसा काम करूं कि मैं अपने हस्बैंड को हेल्प कर पाऊं, क्योंकि महंगाई इतनी हो गई है, एक अकेले आदमी की कमाई से घर चलना मुश्किल हो गया है। और ख़ास तौर पे जो मिडिल क्लास फैमिली है उनके लिए तो बहुत मुश्किल हो गया है। जब दोनों मियाँ बीबी मिलकर कमाते हैं तभी ये गृहस्थी की गाड़ी चलती है, वरना चलती तो है लेकिन रुक रुक के चलती है। जैसे इंजन से तेल ख़त्म हो जाता है, फिर उसमें झटके लगते हैं, दोबारा से तेल डलवाना पड़ता है, तब जाके गाड़ी चलती है। यही हमारी गृहस्थी की गाड़ी होती है।
एक मान लें एक सैलरी आती है और मिडिल क्लास फैमिली वालों की सैलरी मुझे पता है मीडियम ही होती है, तो सैलरी आती है तो जाते देर नहीं लगती है। और साथ में अगर जैसे मिसिज भी कमाती है, चाहे वो थोड़ा ही कमाती है, तो उससे सहारा लग जाता है, तो गृहस्थी अच्छे से चलती है। तो हर कोई चाहता आज के ज़माने में कि मैं कुछ थोड़ी सी हेल्प करूँ, कुछ एक्स्ट्रा कमाई करूँ। तो फ्रेंड्स, आज के ज़माने में अगर कोई काम करना चाहता है तो उसके लिए बहुत सारे ऑप्शन हैं काम करने के लिए, वो घर बैठ के काम कर सकता है। एक तो आप ऑनलाइन बिजनेस कर सकती हैं। ऑनलाइन बिजनेस के लिए बहुत सारी साइट हैं, जैसे मिंत्रा है, अमेज़न है, फ्लिपकार्ट है और इतनी सारी साइट खुली हुई हैं जिन पे आप अपना काम शुरू कर सकती हैं। क्योंकि ऑनलाइन जो भी हम ख़रीदते हैं वो वहाँ पर हमारे जैसे ही बैठे सामान बेचते हैं। ये नहीं होता है कि वो किसी मॉल से आता है, नहीं, उसे ऐसे ही हमारे जैसे दुकानदार होते हैं जिन्होंने वहाँ पर दुकान खोली होती है, वही अपना सामान बेचते हैं। तो आप किसी भी साइट पर अपना ऑनलाइन बिजनेस शुरू कर सकती हैं। अब ये डिसाइड आपको करना पड़ेगा कि आपको माल क्या बेचना है, किस तरह की चीज़ें आप सेल करना चाहती हैं, ये आपको सोचना पड़ेगा। और जैसे ऑनलाइन बिजनेस आप नहीं करना चाहती हैं, इसके बारे में अच्छी खासी नॉलेज आपको नहीं है, तो आप अगर गांव में हैं तो गांव में कोई भी अपनी दुकान खोल सकती हैं। गांव में दुकान खोलने के लिए आपको सब तरह की वैरायटी रखनी पड़ेगी, जिस जिस तरह की गांव में बिकती हैं, तब जाके गांव में दुकान चलती है। और ये जैसे आप शहर में रहती हैं तो आजकल तो शहर में भी ये ज़रूरी नहीं है कि इतना बड़ा बाज़ार है तो वहीं पे सामान बिकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जहाँ भी रहती हैं वहीं पर कॉस्मेटिक का सामान अपने घर में रख के और उसको बेच सकती हैं, सूट रख सकती हैं। आजकल तो गली मोहल्ले में भी अगर लेडीज़ें अपने घर में सूट रख लेती हैं तो बिकने शुरू हो जाते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। बस ये होता है कि आप जहाँ पर रहती हैं आपको ये देखना पड़ेगा कि यहाँ के जो लोग हैं वो किस तरह के कपड़े पहनते हैं, उसी हिसाब के आपको वहाँ पर सूट रखने पड़ेंगे, तो आपका काम चल पड़ेगा, रुकेगा नहीं। आप ये कर सकती हैं। और जैसे आप दुकान ही खोलना चाहती हैं तो मैन बाज़ार में भी खोल सकती हैं, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि आजकल लेडीज़ें दुकानों पर नहीं बैठती हैं। आजकल लेडीज़ें मॉल तक चलाती हैं, बहुत कुछ काम करती हैं। पहले का टाइम था ये कहते थे कि औरतें ये काम नहीं कर सकती हैं, आज औरत सब कुछ काम करती है, घर चलाती है, बिजनेस चलाती है, बच्चे संभालती है, सब काम करती है। मैंने भी बाज़ार में दुकान खोली थी, दस साल तक चलाई है, बहुत अच्छी चली थी। तो आप बाज़ार में दुकान खोल सकती हैं, कॉस्मेटिक की खोलिए, किराने की दुकान खोलना चाहती हैं वो भी खोल सकती हैं, क्योंकि ये नहीं है कि किराने की दुकान एक लेडीज़ नहीं चला सकती है, चला सकती है, बहुत अच्छे से चला सकती है। आप कपड़े की दुकान खोल सकती हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगी। और आप जिस किसी चीज़ की भी दुकान खोलना चाहती हैं और अगर आप ये जानना चाहती हैं कि इसका सामान मुझे कहाँ से ख़रीदना चाहिए, तो आप मुझे कमेंट्स करके बता दीजिए, मैं आपको उसके बारे में पूरी जानकारी दे दूँगी कि अगर आपको कपड़े की दुकान खोलनी है तो किस तरह की मार्केट से आपको सामान लेना है, और अगर आप कॉस्मेटिक शॉप करना खोलना चाहती हैं तो उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दे दूँगी कि आपको कॉस्मेटिक का जो सामान है उसके लिए आपको कहाँ जाना पड़ेगा, जो कि आपको सस्ते रेट में मिलेगा और आपको मुनाफा दुगना होगा। तो फ्रेंड्स, इतनी हेल्प मैं आप सबकी कर सकती हूँ और बाकी डिसाइड तो आपको ही करना पड़ेगा कि मैं क्या काम शुरू करूँ और मैं कहाँ पर रहती हूँ जो यहाँ पर ये काम मैं शुरू करूँ तो अच्छे से चलेगा। तो ये आपको देखना पड़ेगा, आपको मैनेज करना पड़ेगा। बाकी जो भी आप इनमें से काम शुरू करती हैं, थोड़ी बहुत आपको हेल्प चाहिएगी तो मैं ज़रूर कर दूँगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।